Let us solve this question, यह बहुत ही आसान question है, determine the number nearest to 1,10,000 which is exactly divisible by each 8, 15 and 21 अभी हम यह solve करें उससे पहले मैं आपको एक simple example दे रहा हूं ताकि वो example से आपको यह आसानी से समझ में आ जाए तो यहाँ पर अगर मैं आपको बोलू कि मेरे पास एक number 25 है, instead of 1,10,000 एक number 25 है और इसके close ऐसा number ढूंडो जो 2,3,4 से divisible हो तो मैं क्या करूँगा तो मैं इसका LCM निकाल लूँगा, इसका LCM बहुत आसन तरीके से निकाल सकते हैं, उसका LCM होगा 12 अभी मैं इसके close number ढूंड रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इससे 12 से divide करूँगा, 12 x 2,24, remainder हो गया 1 अभी मैं यह remainder इसमें से minus कर दूँगा, तो मुझे मेरा answer मिल जाएगा, 25 minus 1,24, 24 is the closest to 25, और जो 2,3,4, 2,3,4, 3,0 से exactly divisible हैं अभी यह सेम फंडाम इस पर लगा देते हैं, तो अभी हम 8,15,21 का LCM निकाल देंके, अभी LCM निकाल देंकि कोई भी method आप यूज़ कर सकते हो, मैं यहाँ पर common division यूज़ कर रहा हूँ, तो 8,15,21, अगर example समझ में आए तो question आसान से समझ में आ जाएगा, तो अभी यहाँ अभी मैं 2 से सुरू कर रहा हूँ, 2 x 4,8, यह 15 कॉपी क्योंके 2 के टेबल में नहीं है, 21 कॉपी, अभी फिल से 2, 2 x 2,4, 15 कॉपी, 21 कॉपी क्योंके वो 2 के टेबल में नहीं है, तो again 2, 2 x 1,2, 15 कॉपी, 21 कॉपी, then I will go with 3, so 3 x 5, 15, 3 x 7, 21, then last में हो जाएगा, 5 x 1, 5, यह 1 कॉ कॉपी, 7, कॉपी क्योंके वो 5 के टेबल में नहीं है, and 7 x 1, 1, 1, so 2 x 2 x 2 x 2 x 3 x 5 x 7, यह मेरा LCM है, अभी यह कल्कुलेशन को easy करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, 2 x 5, 10, तो यह आपर में 10 लिक रहा हूँ, then 2 x 2, 4, 4 x 3, 12, 12 x 7, 84, 84 x 10, 840, 840 हो गया मेरा LCM, अभी जैसे मै ने example में explain किया था, हम क्या करेंगे, 110,000 को divide करेंगे 840 से, अभी 840 का table हमें नहीं पता है, लेकिन 84 का पता हो तो उसे आसानी से लिख सकते है, जैसे 840 x 1, 840 हो जाएगा, 840 x 2 कैसे करेंगे, तो 84 x 2 कर देते, 168, और उसको एक 0 लगा देते, लेकिन यहां पे 1100 के closest तो 840 है तो यहां पे 840, माइनस कर देंगे 0, यह हो जाएगा 6, यह हो जाएगा 2, 260, अभी मैं drop down कर दूंगा यह 0, मुझे सूचना है कि 2600 के closest क्या है, तो वो हो जाएगा 840 x 3, अभी 84 x 3 करके मैं एक 0 लगा दूंगा, तो वो हो रहा है 2520, तो यहां पे 2520, माइनस करेंगे तो simple य यह 0 को, तो यह हो जाएगा 800, अभी यह आगे नहीं जा सकते, यहांपे मैं 3 लिखना भूल गया, तो यह 3 लिख रहा हूँ, अभी यह आगे नहीं जाएगा, तो हमारा remainder 800, अभी यह आगे क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि भाई यह जो है, उससे यह छोटा है, मतलब अभी decimal तो 800 को इसमें से माइनस कर दो, वह हमरा answer हो गया, 1,10,000 उसमें से माइनस करना है मुझे 800, आसानी से हो जाएगा, 0, 0, यह हो जाएगा 2, यह हो जाएगा 9, यह हो जाएगा 0, यह हो जाएगा 1, यानि यह हो गया 1,9,200 answer, तो मैंने इसलिए simple example से शुरुआत में दिखा, क्योंकि simple example समझ में आ गया, तो यह समझ में आई जाएगा, So I hope you find it useful, thank you.